हेलो दोस्तों स्वागत या आपका मेडिसीन रिव्यू टिप्स यूट्यूब चैनल पर आजम सीडों में ब्रोफाइली कैपसुल के बारे में पूरी जान कर लेने वाले ब्रोफाइली कैपसुल का मेंली यूथ अस्तमा की समस्यादूर करने में किया जाता है वेल फ्रेंड्स वीडियो स्टाट करने से पाल एक छोटे से रिक्वेस्ट है अगर आप चैनल पना है तो चैनल कर सब्सक्राइब करें और बिल आइकन को भी प्रेस करें क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही हेल्थ और मेडिसीन से जुड़े वीडियो लाते रहता हूँ तो चल अंबने रिपेलिन कैप्सुल में आइसिपोफ्राइलिन 100 mg यह कंटेंस हमोस्ति बात करते इस कैप्सुल की उजर्प के बारे में डॉक्टर इसे किन समस्व मुस्तमाल करते इस कैप्सुल का में लिउज अस्थमा की समस्या दूर करने में किया ज़ता है इसे सी ओपीडी की समसा दूर करने में भी डॉक्टर यूज़ करते हैं, COPD मतलब को अन्यक एप्टेक्टिव पल्मरेडी डिसीज या एक फेप्टो से सम्मधिस समस्य होती है, जिसमें रोगी को सास लेने में परिशानी होती है, इस समसा को दूर करने के लिए भी डॉक्टर इस कैपसुल का इस करते हैं, इसे दमा खासी की समसा दूर करने के लिए भी डॉक्टर यूज़ करते हैं, इस कैपसुल के आन्यक जानने के लिए आप अपने डॉक्टर या फार्मसिस से संपर्ख कर सकते हैं, आपकी डॉक्टर उनके आन्वहों से इस कैपसुल का इस्तमाल अन्यक दूर करने एक लिए उसकर सकते बात करते इस décidé के डूसेज के बारे में अपनी समस्या अपने डॉक्टब को पता कर इस कैपसुल का डूसूम से निश्चित करख ले इसे आपने मन भर पर य और का ये अड़ल्ट rhe यदि आपको बता कि कुछ sad effect मैसुस हो तो आप तो रंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें इस capsule के इस्तमाद से आपको मितली, उल्टी, सिर्दर्ध, अपचन, बैचनी, पेट खराब होना एक कुछ sad effect हो सकते अपने डॉक्टर को आवश्च्य दे, इस वज़े से इस capsule का ड्रग इंट्रेक्शन या और्डोस होनी की संबावना कम होती है, अगर आपको लिवर या फिर किद्नी से जुड़ी के आनने समस्था है, तो उसकी सुचना भी आपने डॉक्टर को आवश्च्य दे, दोस्तों अ अगर आप कुछ वड़ो से helpful information मिलियो, तो वीडियो को लाइक करें, और Medicine Review Tips YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, उस चैनल पर आपको हमेशा है Medicine Reviews मलत रहेंगे, थैंक्यो फोर वाचिंग इस वीडियो